नमस्कार दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट से बहुत ही राहत भरी खबर आई है। पच्चीस हजार से ज़्यादा शिक्षक व अन्य कर्मचारियों को सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ा मौका दिया गया है। साथ में हाई कोर्ट के फैसले को माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आज पलट दिया है। जी हाँ, बहुत बड़ी अपडेट है, डिटेल से जानकारी देंगे। पिछले वीडियो के माध्यम से मैंने आपको जानकारी दी थी कि कलकत्ता हाई कोर्ट के माध्यम से पच्चीस हजार के आसपास कुछ शिक्षक और कुछ कर्मचारियों को बाहर निकाल दिया गया था, क्योंकि वहां की सरकार पर यह चीजें साबित हुई थी हाई कोर्ट में कि भर्ती में घोटाला किया गया है, जिस कारण से उस भर्ती के तहत जो शिक्षक नियुक्ति पाए थे, जो अन्य कर्मचारी नियुक्ति पाए थे, उनकी नियुक्तियों को रद्द करते हुए उनको बाहर निकालने का आदेश दिया गया था, जबकि वो आठ साल से ज्यादा समय से नौकरी कर रहे थे। साथ में पूरा वेतन जो है वो लगभग बारह चौदह प्रतिशत ब्याज के साथ वापस करने के लिए भी हाई कोर्ट की तरफ से आदेश किया गया था, जिस पर वहां की जो सरकार थी बंगाल की, पश्चिम बंगाल की, उन्होंने कहा कि हम ये जो आदेश है ये बिल्कुल भी न्याय संगत नहीं है और हम इस आदेश के खिलाफ माननीय सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। और उसी क्रम में मैंने आपको अपडेट भी किया था कि सरकार ने याचिका फाइल कर दी और सरकार की उस याचिका पर आज सुनवाई हुई और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के उस आदेश पर स्टे दे दिया और इन शिक्षकों को राहत दे दिया और कहा कि यह अपनी नियुक्ति में बरकरार रहेंगे, इनको जो सैलरी, जो वेतन मिल रहा था वो मिलता रहेगा, लेकिन जिनकी नियुक्ति पर कुछ साक्ष्य मिले हैं कि उनको गड़बड़ तरीके से या बैकडोर से नियुक्ति दी गई है, उनकी नियुक्ति को वैसे रोक कर रखा जाएगा। सीबीआई या अन्य जो भी जांचें टीम कर रही हैं वो जांच चलती रहेगी और जिन जो भी शिक्षक ये नौकरी कर रहे हैं, जो भी अन्य कर्मचारी नौकरी कर रहे हैं पच्चीस हजार पद के आधार पर, उसमें वो सभी अपनी नौकरी करते रहेंगे, वेतन पाते रहेंगे, लेकिन उनकी जो नियुक्ति है वो माननीय सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के अधीन रहेगी। तो कम से कम इतनी ही बड़ी राहत है कि उनकी नियुक्ति तो रद्द अभी नहीं हो रही फिलहाल, और जो है वो अपनी नौकरी में बरकरार रहेंगे, वेतन वगैरह पाते रहेंगे। अब यहाँ पर सुनवाई लगातार चलेगी और जो भी टीमें हैं, चाहे वो सीबीआई की और जो भी टीमें हैं जो जांच कर रही हैं, उसकी जो रिपोर्ट होगी उस सुप्रीम कोर्ट में लगेगी और उसके आधार पर सरकार अपनी बातों को रखेगी और फिर अंत में जाकर सुप्रीम कोर्ट इस पर फैसला देगा। अब राहत मिली है तो उम्मीद पूरी है कि अब इन सभी की जो नियुक्ति है वो सुरक्षित रहेगी और बरकरार रहेगी, इनकी नियुक्ति अब खतरे में नहीं पड़ेगी, नियुक्ति अब नहीं जाएगी दोस्तों।